Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. Friends, आज हम बनाएंगे सुपर टेस्टी सा कुल्हड़ वाला pasta. अगर आपने इसे ट्राई नहीं किया है तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है और जो कुल्हड़ की खुशबू इसमें घुल मिल जाती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए फिर बनाते हैं। इसे बनाने के लिए sabse pahle हमें pasta बनाना है। तो pasta बॉईल कर लेना है। मैंने भगोने के अंदर पानी बॉईल किया है, उसमें मैंने test ke according pasta डाल दिया है। नमक डाल के अच्छे से बॉईल करके साइड रख दिया है। पैन के अंदर डाला है butter और थोड़ा सा oil. अच्छे से गर्म होने के बाद जीरा डाला है Aadha Chhota chammach, Barik Kati hari mirch, lambe slice Mein Kate pyaj और मैंने इसमें डाले हैं tamatar. Test ke according आप sabjiyan डालिएगा। अच्छे से मिक्स करके मैंने masale डाले हैं। तो मैंने डाला है namak, haldi powder, Lal mirch powder, Dhaniya powder, सभी test ke according मैंने masale डाल दिए हैं। आप अपनी test ke according इसमें masale रखिएगा। अच्छे से मिक्स करके masale के साथ मैंने इसे पका लिया है। फिर मैंने बॉईल किए हुए pasta डाले हैं। pasta को अच्छे से हमें निकाल के इसे थोड़ा सा oil डाल के रख देना है, तभी हमारे pasta खिले खिले बनेंगे। अच्छे से pasta को मिक्स कर दिया है, इसमें टमाटर सॉस डाला है, मिक्स करके मैंने इसे रख दिया है साइड। अब मैंने इस तरह के मिट्टी के कुल्हड़ लिए हैं, 2 कुल्हड़ मैंने लिए हैं, दोनों के अंदर मैंने डाल दिया है थोड़ा थोड़ा butter. Butter डाल के जो हमने pasta बनाया था वो इसके अंदर भर देना है। तो sabse pahle मैंने आधा भरा है कुल्हड़ को, फिर आधे कुल्हड़ में मैंने डाला है cheese. अगर आपके पास cheese नहीं हो तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, पर cheese डालेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। फिर मैंने cheese डालने के बाद फिर से इसमें डाला है pasta. तो बीच में cheese डालिएगा, बहुत टेस्टी लगेगा। फिर से मैंने इसमें pasta डाल के ऊपर डाला है cheese. तो आप अपनी test ke according कोई भी pasta ले सकते हैं। मैंने मेरे test ke according जो मुझे पसंद है वो वाले लिए हैं। अच्छे से दोनों को मैंने भर दिया है। ऊपर से मैंने cheese भर के chat masala डाला है ताकि टेस्टी लगे। फ्रेंड्स, इसे हम माइक्रोवेव में नहीं बनाएंगे तो कढ़ाई में बनाएंगे। तो इस तरह की मोटे तले की आप कढ़ाई लीजिएगा और फिर जो कुल्हड़ हमने भर के रखे हैं pasta से वो इस तरह इसमें रख दीजिएगा और 10 मिनट अच्छे से इसे ढक्कन लगा के पकने दीजिएगा। हाई फ्लेम पे मैंने इसे पकाया है 10 मिनट। 10 मिनट बाद मैंने इसे चेक कर लिया है, बहुत टेस्टी बने हैं और जो cheese भी है वो भी अच्छे से इसमें सेट हो चुका है और इसमें जो मिट्टी की खुशबू अच्छे से घुल मिल जाती है फ्रेंड्स, उसका तो कोई जवाब ही नहीं, लाजवाब बनते हैं। तो एक बार इसे ट्राई कीजिएगा। हमारे kulhad pasta तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो like, share and subscribe. Thank you so much friends.